हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा कि आज कितनी शानदार बाजार में तेजी हमें देखने को मिली। तो ये तेजी का कारण क्या देखने को मिला, ठीक है, यही हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि मार्केट में जो प्लस पॉइंट है और जो कॉन्फिडेंस है वो कहाँ से मार्केट का बढ़ रहा है, क्योंकि अभी काफ़ी ज़्यादा लूज हो गया था और मार्केट ने वो एक ही दिन में पूरा कवर करके बताया है। अब आप देख सकते हैं अठारह हज़ार एक सौ एक रुपये पर बाजार क्लोज हुआ है। बाजार का जो प्रीवियस क्लोज था वो था सत्रह हज़ार आठ सौ साठ रुपये के आसपास और गैप अप ओपनिंग लेता है सत्रह हज़ार नौ सौ बावन रुपये पचास पैसे, देन हाई लगाता है दोस्तों अठारह हज़ार एक सौ इकतालीस रुपये और लो लगाता है सत्रह हज़ार नौ सौ छियानवे रुपये। आप देख सकते हैं थोड़ा सा ये डीप आया था और डीप आने के बाद एक अच्छी रिकवरी हमें देखने को मिली। मतलब यहाँ से साफ पता चला है कि कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ के मार्केट ऐसे थे जिन्होंने प्रेशर डाला, लेकिन यहाँ पर एक अच्छी खासी तेज़ी फिर से मार्केट में हमारी आ गई। अब कारण तो पता ही है दोस्तों, कारण ये पता हमें कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि फ्राइडे नाइट में डाउ जोन दो परसेंट की तेज़ी के साथ क्लोज हुआ था, नैस्डैक ढाई परसेंट की तेज़ी के साथ क्लोज हुआ था, एस एन पी फाइव हंड्रेड भी करीबन सवा दो परसेंट की तेज़ी के साथ क्लोज हुआ था। और यही मेन रीज़न रहा कि मार्केट हमारा इतना बड़ा गैप अप ओपनिंग ले पाया। अब देखिए यूएस मार्केट ने बड़ा सा गैप अप ओपनिंग तो दिला दिया, अब उसके बाद का जो रास्ता है हमारे मार्केट को तय करना था। तो हमारे मार्केट को ऊपर ले जाने में सबसे बड़ा किसका योगदान रहा? दो Stock का। सबसे पहले टीसीएस, टीसीएस के नंबर आ चुके हैं, ठीक है, और टीसीएस के जो नंबर है हमने आप लोगों को पोस्ट करके बता भी दिए क्या कैसे आए, देख सकते हैं, ठीक है। नंबर आने वाले थे तो खरीदारी भरपूर हो रही थी, ठीक है। अब कल पिटाई भी हो जाए उससे कोई मतलब नहीं है। तो टीसीएस ने दोस्तों भरपूर सपोर्ट किया और टीसीएस के पीछे जितनी भी आईटी कंपनी थी सब भागी, mid cap, small cap, large cap सब भागी। और दूसरा रिलायंस, रिलायंस ने भी मार्केट को दोस्तों गिरने नहीं दिया। अब बाजार के दो बड़े प्लेयर अगर इस प्रकार से प्रदर्शन करेंगे तो बाजार तो ऊपर डेफिनेटली जाएगा ही, और बहुत अच्छी तरीके से बाजार ऊपर गया। चलो टीसीएस का परफॉर्मेंस देखते हैं पहले। तो यहां पर आप देख सकते हैं टीसीएस की अगर मैं बात करता हूं, टीसीएस तीन परसेंट की तेजी के साथ तैंतीस सौ नौ रुपये पर क्लोज हुआ, ठीक है। उसके साथ प्रीवियस क्लोज था बत्तीस सौ ग्यारह रुपये पचपन पैसे, ओपन होता है बत्तीस सौ उनतीस रुपये, हाई लगाता है तैंतीस सौ सत्ताईस और लो लगाता है बत्तीस सौ इक्कीस रुपये। बहुत ही शानदार हमें तेजी देखने को मिली टीसीएस के अंदर और इसने भरपूर मार्केट को सपोर्ट किया ऊपर ले जाने में। इसी प्रकार से रिलायंस का देखते हैं तो रिलायंस को भी आप देख सकते हैं करीबन सवा दो परसेंट की तेजी के साथ रिलायंस पच्चीस सौ चौरानवे रुपये पर क्लोज हुआ। मार्केट का तो मेन स्तंभ तो दोस्तों रिलायंस ही है, ठीक है। प्रीवियस क्लोज था दोस्तों पच्चीस सौ छत्तीस रुपये नब्बे पैसे ओपन हुआ पच्चीस सौ पैंतालीस रुपये तीस पैसे, हाई लगाया छब्बीस सौ दो और लो लगाया पच्चीस सौ तिरतालीस रुपये पैंतीस पैसे। एक अच्छी खासी तेजी दोस्तों हमें रिलायंस में भी देखने को मिली और इन्होंने भी मार्केट को बहुत अच्छी तरीके से ऊपर ले गए। अब इंडेक्स वाइज किस किस ने कैसा कैसा सपोर्ट किया मार्केट को वो देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले Nifty बैंक। Nifty बैंक की मैं बात करता हूँ ऑलमोस्ट एक परसेंट की तेजी के साथ क्लोज हुआ। ऑटो की अगर मैं बात करता हूँ, ऑटो इंडस्ट्री भी सवा परसेंट की तेजी के साथ क्लोज हुआ। फाइनेंस दोस्तों, फाइनेंस भी एक अच्छी खासी तेजी के साथ क्लोज हुआ, एफएमसीजी भी। और आईटी, मेन मेन आईटी देखिए पौने तीन परसेंट की तेजी, मतलब 800 पॉइंट की तेजी के साथ क्लोज हुआ। मीडिया आधे परसेंट की तेजी के साथ क्लोज हुआ। मेटल भी दोस्तों आज डेढ़ परसेंट की तेजी के साथ क्लोज हुआ। फार्मा एक परसेंट, पीएसयू पीएसयू बैंक जितनी भी थी एक सवा परसेंट और प्राइवेट बैंक में भी एक अच्छी तेजी। मतलब दोस्तों अगर देखा जाए तो आईटी ने तो भरपूर तरीके से मार्केट को सपोर्ट किया, ठीक है, क्योंकि टीसीएस के पीछे जितनी भी कंपनियां थी सब भागी। और उसके बाद मैं Nifty बैंक की बात करता हूं या पूरे फाइनेंस सेक्टर की, जिसका लगभग सैंतीस परसेंट का वेटेज हमें देखने को मिलता है Nifty के अंदर, उन्होंने भी भरपूर यहाँ पर साथ दिया। मतलब Nifty आईटी के बाद Nifty बैंक में या पूरे फाइनेंस इंडस्ट्री में एक अच्छी तेजी हमें देखने को मिली। तो ये एकदम प्लस पॉइंट अभी हमें देखने को मिल रहा है। मतलब हमें एक भी नेगेटिव पॉइंट नहीं देखने को मिला जिससे हमारा मार्केट डर जाए, ठीक है। यहाँ तक तो काफ़ी बढ़िया बात देखने को मिली। चलो एक बार पूरे ग्लोबली मार्केट को देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरे ग्लोबली मार्केट जितने भी यहाँ पर हमें देखने को मिलेंगे। और ये देखिए लास्ट ट्रेडिंग सेशन में तो यूएस मार्केट में तो अच्छी तेज़ी थी, और उसके साथ दूसरे जितने भी मार्केट आप देख सकते हैं सभी मार्केट एक प्रकार से ना जी, ये देखिए जितने भी मार्केट ओपन है ना सब एकदम एकदम पॉजिटिविटी के साथ यहाँ पर ट्रेड कर रही है। देखिए जितने क्लोज हो चुके हैं, ये हमारे जितने भी एशियन मार्केट क्लोज हुए सब पॉजिटिविटी के साथ क्लोज हुए हैं भरपूर मात्रा में। दोस्तों यहाँ पर बाजार में अभी एक पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है। लगभग 95% मार्केट ऐसे हैं दोस्तों जो एक अच्छी खासी कंडीशन में क्लोज हो चुके हैं, या ये मान के चले कि वो ट्रेडिंग अभी एक पॉजिटिविटी के साथ ही कर रहे हैं। तो यहाँ से भी कुछ ना कुछ हमें सपोर्ट मिला जिससे हम दोस्तों टिके रहे। इतनी बड़ी तेजी को होल्ड करना सबसे बड़ी बात यही है कि अगर ग्लोबली मार्केट नेगेटिव नहीं है, वहाँ से नेगेटिव पॉइंट सामने नहीं आ रहे, तो हम तेजी को कंटिन्यू कर पाएंगे और तेजी में दोस्तों हम बने रहेंगे। अगर छोटा सा भी नेगेटिव पॉइंट बाहर आता तो एक प्रकार से दोस्तों हम नीचे आ जाते। अब चलते हैं दोस्तों डाउ जोन को देखने फ्यूचर में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हम आ चुके हैं डाउ जोन। देखिए डाउ जोन अभी भी एक सौ तीन पॉइंट, एक सौ चार पॉइंट, एक सौ पाँच पॉइंट की तेज़ी के साथ ट्रेडिंग कर रहा है। हमने डेली कैंडल लगाया, अब यहाँ पर आप देख ही सकते हैं कि डाउ जोन दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे एक अच्छी तेज़ी, फिर एक गिरावट और फिर एक तेज़ी, और अभी बहुत देर से Stock यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। और ये जो तेज़ी देखने को मिले ना, ये हमारे मार्केट को ही काफ़ी अच्छे तरीके से इसने सपोर्ट किया। तो इसी तेज़ी के कारण दोस्तों हमारा मार्केट जो है एक अच्छी कंडीशन में ऊपर जा चुका।
ठीक है, तो यही दोस्तों हमें मेन रीज़न देखने को मिल रहे हैं कि किस किस टाइप से मार्केट दोस्तों ऊपर गया और कहाँ कहाँ से मार्केट को सपोर्ट मिला। और यही सपोर्ट दोस्तों अगर आगे भी मिलता रहा, क्योंकि देखिए मंदी का डर है कि मंदी आ सकती है, और मंदी कहाँ पर आएगी, यूएस में। अब यूएस में अगर मंदी आती है, ठीक है, तो उसका इम्पैक्ट पूरे ग्लोबली मार्केट में देखने को मिलेगा। तो सभी चीज़ यहाँ से परेशान है। अगर मान लीजिए कि मंदी नहीं आती है तो ये बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। और एक पॉइंट अभी ये भी सामने हमें देखने को मिल रहा है, हमारी टीम बता रही है, हमारी टीम बता रही है दोस्तों कि डाउ जोन, डाउ जोन परसों के दिन गिरा था, आपने देखा होगा फ्राइडे से एक दिन पहले थर्सडे, क्योंकि उस दिन आया था दोस्तों जॉबलेस का डेटा, और जॉबलेस का डेटा जो है वो मजबूत हो गया था। मतलब अनुमान लगाया जा रहा था कि कम जॉब यहाँ पर ऐड होगी इस हफ्ते या इस महीने, ठीक है, तो ऐसा नहीं देखने को मिला, जॉब बहुत सारी ऐड हो गई, मतलब बहुत सारे जनों को जॉब मिली। तो यहाँ से ये पता चला कि व्यक्तियों को जॉब मिल रही है तो उनके पास पैसा भी है। अगर पैसा होगा तो फेड अगर रेट भी हाइक कर देती है तो फिर भी वो उनका जो लोन महंगा होगा वो भर देंगे, क्योंकि जॉब मिल रही है, पैसा ऐड यहाँ पैसा है उनके पास, तो ये रहेगा। अगर मान लो पैसा नहीं रहेगा और जॉब अगर कम होगी तो फिर फेड को एक कारण मिलेगा कि चलो ठीक है रेट हाइक नहीं करते, बंद कर देते हम। अगर उनको कारण नहीं मिलेगा तो वो कंटिन्यूसली रेट को हाइक करेंगे। तो जॉबलेस का डेटा आया था एकदम मजबूती वाला, मतलब काफ़ी ज़्यादा जॉब यहाँ पर ऐड हुई थी, कम होना था लेकिन हुई थी बहुत सारी, तो इसके कारण मार्केट डर गए। लेकिन बीच में कुछ ऐसी रिपोर्ट निकल के आई, कुछ ऐसा डाटा और निकल के आया कि जॉब तो जुड़ी है, जॉब तो जुड़ी है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर पैसा जो है वो बहुत कम मिल रहा है, पैसा जो है वो बहुत कम मिल रहा है। तो एक कारण मिला यहाँ पर दोस्तों मार्केट को भागने का, एक एक्सक्यूज़ मिला मार्केट को भागने का, मार्केट को पॉजिटिव सेंटीमेंट में आने का, क्योंकि इससे फेड थोड़ा-थोड़ा कहीं ना कहीं रुकेगा, सोचेगा कि चलो ठीक है 50 बेसिस पॉइंट में रेट हाइक नहीं करता मैं दोस्तों 35 बेसिस पॉइंट ही रेट हाइक कर देता हूँ, क्योंकि फेड के मन में तो एक ही चीज़ है कि मुझे इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना है, मुझे खाली एक ही चीज़ दिख रही, ग्रोथ से पहले महंगाई को कंट्रोल करना है और महंगाई को 2% पे लाकर खड़ा करना है। अभी कहाँ है 7% पर, ठीक है, और अब बस आने ही वाला है डाटा, 12 तारीख को हमारा आएगा, फिर एक दो दिन बाद उनका आएगा, तो पता चल जाएगा कि दोस्तों कौन कितने पानी में है, ठीक है। अगर सपोर्ट देखते कहाँ से मिलता है बाजार को और ऊपर ले जाने में। अब सभी का एम है कि बाजार 19,000 आ जाए तो बहुत अच्छा रहे, और अगर कंपनियां अच्छा अच्छा नंबर हमें दिखा देती है क्यू थ्री के, तो और भी हमें अच्छा अच्छा मूवमेंट देखने को हमारे बाजार में मिल सकता है। तो अभी तो इतना सारा डाटा था दोस्तों जो हमने आप लोगों के साथ शेयर किया। तो अब हमारा इस वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो थैंक यू दोस्तों।